हाय फ्रेंड्स, आज एक मैं इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करूंगा, that is hypercapnic respiratory failure, specially COPD में कैसे वेंटिलेटर लगाते हैं, कब लगाते हैं, कब नहीं लगाते हैं, क्या क्या चैलेंजेस आते हैं। ये बड़ा टॉपिक है, इसलिए ये टॉपिक मैं दो पार्ट्स में डिस्कस करूंगा। पहले पार्ट में मैं non invasive mechanical ventilation that is NIV और बाईपेप कैसे यूज करते हैं ये बताऊंगा, और दूसरे वाले पार्ट में इन्वेसिव मैकेनिकल वेंटिलेटर कैसे यूज करते हैं ये बताऊंगा। चलिए आगे चलते हैं। तो टॉपिक पे जाने से पहले हम लोग थोड़ा बेसिक देख लेते हैं कि रेस्पिरेटरी फेलियर क्या होता है। जैसा कि आपको पता है कि रेस्पिरेटरी सिस्टम के दो मेन काम होते हैं, एक ऑक्सीजनेशन जो कि इन्वायरमेंट से लेके एल्वियोलाई तक आते हैं और उसके बाद में ब्लड से टिश्यू तक पहुंच जाते हैं। दूसरा जो इम्पोर्टेंट फंक्शन है वो ये है कि CO2 बाहर निकालना। CO2 tissues में बन रही है, वो एल्वियोलाई में आती है, एल्वियोलाई से जो बाहर निकालता है उसको बोलते हैं वेंटिलेशन। तो दो मेन फंक्शन हो गए, ऑक्सीजनेशन एंड वेंटिलेशन। ऑक्सीजनेशन में ऑक्सीजन जाती है ब्लड में और वेंटिलेशन में CO2 बाहर आता है। अगर इनमें से एक भी फंक्शन माल फंक्शन हो जाए, मतलब रेस्पिरेटरी सिस्टम एक भी फंक्शन करना बंद कर दे, उसको हम बोलते हैं रेस्पिरेटरी फेलियर। आइदर ऑक्सीजनेशन में प्रॉब्लम हो या फिर वेंटिलेशन में प्रॉब्लम हो, दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड निकालने में दिक्कत हो रही हो, इसको बोलते हैं रेस्पिरेटरी फेलियर। अब ये टू टाइप्स का होता है, आइदर हाइपोक्सीमिक और हाइपरकैपनिक। हाइपोक्सीमिक को हम लोग टाइप वन रेस्पिरेटरी फेलियर बोलते हैं और हाइपरकैपनिक जिसमें कि CO2 बढ़ जाता है, इसको हाइपरकैपनिक रेस्पिरेटरी फेलियर बोलते हैं। ये दो टाइप का होता है, एक्यूट एंड क्रॉनिक। एक्यूट का मतलब जो मिनट्स टू आवर्स में डेवलप हो जाए और क्रॉनिक जिसको डेज या मंथ्स लग जाए। तो ऐसे में एक्यूट और क्रॉनिक दो पार्ट हो जाते हैं। तो रेस्पिरेटरी फेलियर के पहले दो पार्ट हो गए, हाइपरकैपनिक एंड हाइपोक्सीमिक, और फिर इसके एक्यूट एंड क्रॉनिक। अब थोड़ा और बेसिक्स में जाते हैं कि ये वेंटिलेशन कैसे स्टार्ट होता है। तो proper ventilation, proper respiratory functions के लिए हमें जरूरत होती है वो ब्रेन की होती है, जो कि सिग्नल भेजता है, किसका, इंस्पिरेटरी एंड एक्सपिरेटरी का, स्पेशली इंस्पिरेशन का। कैसे भेजता है? नर्व्स होती हैं, नर्व्स नर्व्स कहाँ जाती हैं? चेस्ट वॉल पे। चेस्ट वॉल पे क्या होता है? मसल्स होती हैं, डायफ्राम होता है और क्या लीजिए रिब केज होता है।
जब सिग्नल्स ब्रेन से जाएगा चेस्ट वॉल पे, मसल्स पे, तब ये कॉन्ट्रैक्ट करता है। जब कॉन्ट्रैक्ट करेगी मसल्स तो क्या होगा, नेगेटिव प्रेशर जनरेट होगा इनसाइड द लंग। फिर क्या होगा, प्रेशर ग्रेडियंट बन जाएगा from environment to alveoli, and because of that negative pressure क्या होगा कि लंग का एक्सपेंशन होगा। तो आपको याद रखना है, जब ब्रेन सिग्नल भेजता है तब इंस्पिरेशन होता है, मतलब एयर इन्वायरमेंट से एल्वियोलाई में जाती है। और जब ब्रेन सिग्नल भेजना बंद कर देता है तब एक्सपायरेशन होता है। तो एक्सपायरेशन में क्या होता है, जो CO2 अंदर इकट्ठी हो जाती है एल्वियोलाई में, वो बाहर निकल जाती है, इसको बोलते हैं वेंटिलेशन। तो बेसिकली देखा जाए तो inspiration for oxygenation and ventilation for CO2 removal और एक्सपायरेशन। तो अब इसमें होता क्या है कि जब इंस्पिरेशन होता है तो मोटा-मोटा, अ, जो एवरेज होता है 500 एम एल एयर अंदर आती है एयरवे के अंदर from environment in each inspiration. जो 500 एम एल आती है वो सारी की सारी एयरवे तक नहीं पहुंचती है, कुछ एयरवे में रह जाती है। तो उस जो एयर एयरवे में रह जाती है उसको बोलते हैं डेड स्पेस। लगभग 150 एम एल का होता है। तो कितनी एल्वियोलाई तक पहुंची, 350 एम एल। तो यहाँ पे जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये एयरवे है, ये लेफ्ट ब्रोंकस, राइट ब्रोंकस और ये एल्वियोलाई है। तो जो यहाँ पे जो एयर रह गई वो गैस एक्सचेंज में काम नहीं आती, क्योंकि एल्वियोलाई तो है नहीं यहाँ पे। तो इसको बोलते हैं डेड स्पेस, मतलब the amount of air which is not taking part in gas exchange, इसको बोलते हैं डेड स्पेस। और जो एल्वियोलाई में पहुंचती है, यहाँ पे ब्लड वेसल्स हैं, तो यहाँ पे गैस एक्सचेंज होता है, इसको बोलते हैं एल्वियोलर वेंटिलेशन। तो कितनी एयर पहुंच रही है, 350 एम एल, डेड स्पेस में 150 एम एल। तो अगर नॉर्मल इंसान जैसे आप है, मैं हूँ, एक मिनट में 12 से 15 बार सांस लेते हैं, मतलब 12 से 15 बार इंस्पिरेशन होता है और एक्सपायरेशन होता है। एक इंस्पिरेशन में 500 एम एल जाती है, तो 12 में कितना हो गया, 6 लीटर। तो हम लोग इन्वायरमेंट से एक मिनट में 6 लीटर ऑक्सीजन खींचते हैं और एल्वियोलाई में कितना पहुंचता है, 4.2 लीटर, और डेड स्पेस में कितना रह जाता है, 1.8 लीटर। तो ये नॉर्मल फिजियोलॉजी है फॉर ए नॉर्मल इंडिविजुअल।
अब वेंटिलेशन फेलियर कब होता है? मतलब ब्रेन से जो सिग्नल आ रहा है वो रेस्पिरेटरी सिस्टम तक जा रहा है, चेस्ट जो रिब केज है वहां तक जा रहा है। अगर इनमें से एक में भी प्रॉब्लम आ जाए तो वेंटिलेशन प्रॉब्लम होगी, मतलब लंग का इंस्पिरेशन डिफेक्ट हो जाएगा। जब इंस्पिरेशन डिफेक्ट हो जाएगा तो एक्सपिरेशन भी नहीं होगा, उसको बोलते हैं वेंटिलेशन फेलियर। तो क्या क्या कॉज होते हैं, पहले देखते हैं ब्रेन में। ब्रेन में क्या कॉज होते हैं, जैसे किसी को ओवर सेडेट कर दिया, ज़्यादा डाइजीपाम दे दिया, मिडाजोलम दे दिया, तो उसका जो ब्रेन होता है वो सो जाता है। जब सो जाएगा सिग्नल भेजना बंद कर देगा। CNS disease like encephalitis, stroke और ट्यूमर, इसमें क्या है, ब्रेन डिसफंक्शन हो जाता है। ब्रेन डिसफंक्शन हो जाएगा तो सिग्नल भेजना कम कर देगा। इससे क्या होगा कि चेस्ट वॉल के पास सिग्नल नहीं जाएगा और इंस्पिरेटरी फेज स्टार्ट नहीं होगा। नर्व एंड न्यूरोमस्कुलर ट्रांसमिशन, जैसे कि botulism, Guillain Barre syndrome, myasthenia gravis, polio. इसमें क्या होता है कि ब्रेन तो सिग्नल भेज रहा है, लेकिन जो नर्व होती है, नर्व नर्व और मसल्स के बीच में जंक्शन होता है, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। जैसे ये मसल्स हैं, ये न्यूरॉन आ रहे हैं और ये ब्रेन है हमारा ये। तो जो जो मस ये नर्व्स हैं और जंक्शन है, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन है, ये डिफेक्ट हो जाते हैं किसमें, जीबीएस में, मिस्थीनिया ग्रेविस में। तो ऐसे में क्या होता है कि ब्रेन में सिग्नल तो आ रहा है लेकिन चेस्ट वॉल तक नहीं पहुंच रहा है, तो इससे क्या होगा, वेंटिलेशन फेलियर। अब सिग्नल आ रहा है और चेस्ट वॉल तक पहुंच रहा है, पर चेस्ट वॉल में कोई प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम हो सकती है? फ्लेल चेस्ट है, मतलब रिब्स टूट गई है मल्टीपल जगह से, काइफोस्कोलियोसिस है, हाइपरइन्फ्लेशन है, ओबेसिटी है, डायफ्रामेटिक पैरालिसिस है, डायफ्राम की मसली पैरालिसिस हो गई, डिफ्यूज एट्रोफी है, मस्कुलर डिस्ट्रोफी है। तो ऐसे में क्या है कि मसल्स ने मसल्स वीक हो गई हैं, muscle is not able to contract. इससे क्या होगा कि इंस्पिरेटरी फेलियर हो जाएगा। ब्रेन चकाचक है, नर्व भी ठीक आ रही है, लेकिन चेस्ट वॉल हमारा कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रहा है, जिससे कि इंस्पिरेटरी फेज डिले हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये क्या करेगा, वेंटिलेशन फेलियर, लंग्स में इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन में डिफेक्ट आ जाएगा। तो क्या होगा, CO2 वॉश आउट नहीं हो पाएगी, क्योंकि CO2 वॉश आउट कराने के लिए वेंटिलेशन की जरूरत है। लंग्स लास्ट में आता है लंग्स। सब कुछ ठीक है, ब्रेन ठीक है, सिग्नल ठीक से आ रहे हैं, चेस्ट वॉल ढंग से मूव कर रही है, पर लंग्स में एयर जाने में दिक्कत हो रही है। क्या दिक्कत हो रही है कि डेड स्पेस बढ़ गया है। डेड स्पेस कब बढ़ेगा, जैसे मैंने बताया था कि एयरवे में एयरवे में कुछ एयर रह जाती है जिसको हम डेड स्पेस बोलते हैं। ये होता है फिजियोलॉजिकल, मतलब नॉर्मल इंडिविजुअल में होता है, आप में भी है मेरे में भी है। पर लेकिन अगर एल्वियोलाई में कोई डिफेक्ट आ जाए, फॉर एग्जांपल कंसोलिडेशन हो गया यहाँ पे, तो यहाँ पे एयर पहुंच ही नहीं रही, ब्लड वेसल्स तो हैं पर एयर नहीं पहुंच रही है बिकॉज ऑफ कंसोलिडेशन। तो क्या होगा, ये हो जाएगा डेड स्पेस वेंटिलेशन। तो जब डेड स्पेस वेंटिलेशन हो जाएगा, मतलब वेंटिलेशन प्रॉपर नहीं है, तो CO2 बढ़ने लगेगा। Any cause which causes hypoxemia, hypoxia जो जो कॉज करेगा, अगर उसको अनट्रीटेड छोड़ देंगे, ट्रीटमेंट नहीं करेंगे, तो बाद में जाके वो टाइप टू Respiratory Failure में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे कि dead space ventilation, hypoventilation, diffusion limitation, right to left shunt और रिड्यूस इंस्पिरेटरी ऑक्सीजन टेंशन। जैसे कि हाई एल्टीट्यूड, वहां पर ऑक्सीजन है ही नहीं है, और राइट टू लेफ्ट शंट मतलब कि ब्लड बह रहा है, ब्लड जा रहा है पल्मोनरी आर्टरी में, पर एयर नहीं है यहाँ, तो शंटिंग हो रही है, मतलब वीनस ब्लड आ रहा है यहाँ पे और वीनस ही निकल जा रहा है without taking oxygen from alveoli. This called right to left shunt. Diffusion limitation, diffusion limitation क्या होता है, जैसे ये एल्वियोलाई है, ये ब्लड वेसल्स है, तो यहाँ से डिफ्यूज ही नहीं हो रहा है, ऑक्सीजन आ नहीं पा रहा है या कम आ पा रहा है, और CO2 वॉश आउट नहीं हो पा रहा है। तो CO2 कहाँ घूम रहा है, ब्लड वेसल्स में CO2 घूम रहा है, ये बोलते हैं डिफ्यूजन लिमिटेड लिमिटेशन। हाइपोवेंटिलेशन, जो ऊपर वाले कॉज बताए थे, दैट कॉजेज हाइपोवेंटिलेशन। तो अगर ये परसिस्ट रहते हैं तो क्या होगा, ये ultimately type two Respiratory Failure cause करेंगे। क्यों? क्योंकि अगर टाइप वन Respiratory Failure persist करेगा तो कंपनसेट करने के लिए मसल्स को ज़्यादा काम करना पड़ेगा, क्योंकि ऑक्सीजन चाहिए बॉडी को। ऑक्सीजन लेने के लिए मसल्स हार्ड वर्क करेंगी और बाद में मसल फटीग हो जाएगी, मसल टायर्ड हो जाएंगी, तो रेस्पिरेटरी मसल्स हैं वो काम करना बंद कर देंगी, जिससे क्या है, वेंटिलेशन फेलियर हो जाएगा। तो आपको याद रखना है कि कोई भी कंडीशन जो हाइपोक्सीमिया करती है वो आगे चल के टाइप Respiratory Failure भी कर देगी। तो ये हमारे हो गए कॉज, किसकी कॉज, हाइपोवेंटिलेशन के और हाइपरकैपनिक Respiratory Failure. अब इसको एक केस से समझते हैं, ये केस बेस्ड सिनेरियो है, तो आप इसको ऐसे समझिए जैसे कि हम ICU का राउंड ले रहे हैं, तो आपको बताना है कि हमें क्या-क्या करना है। जैसे ये एक बाबा है, ये 70 year old male in known case of COPD for 20 years, 20 साल से COPD है, बट ये महाशय ट्रीटमेंट इरेगुलर ले रहे हैं, मतलब जो भी आप प्रिस्क्राइब कर रहे हैं इनहेलर मेडिकेशन, ये कभी लेते हैं कभी नहीं लेते हैं। अब ये इमरजेंसी में आए हैं with increase shortness of breath, cough and fever for 3 days. जब रेस्पिरेटरी सिस्टम सुना गया तो जो एयर एंट्री थी काफ़ी कम थी और जितनी भी थी उसमें रोंकाई आ रहे थे। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि एक सी एक सेवेंटी ईयर ओल्ड मेल जो कि COPD का नोन कॉज है, मेडिसिन लेता नहीं है, इमरजेंसी में आ रहा है इनकी ब्रेथलेसनेस के साथ में। इसका एबीजी हुआ, एबीजी में आया इस एसिडोसिस। एसिडोसिस किससे बोलते हैं? इसका पीएच लेस देन 7.35 होता है, that is acidosis. CO2 normal 40 होता है, इसका 85 है। PO2 कम है, बाइकार्ब और सब बढ़ा हुआ है। तो ये क्लासिकल एग्जांपल है COPD exacerbation with type 2 respiratory failure और एसिडोसिस, रेस्पिरेटरी एसिडोसिस, क्योंकि पीएच इसका कम है। तो डायग्नोसिस हो गई COPD with type 2 respiratory failure. अब COPD में सांस कैसे फूलती है, इसका क्या मैकेनिज्म होता है? अगर हम लोग अपने यूजी डेज याद करें, एमबीबीएस में जो पढ़ाया जाता था, COPD में एयरवे भी इन्वॉल्व होते हैं, एल्वियोलाई भी इन्वॉल्व होते हैं। तो एयरवे में क्या होता है? ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन। जो एयरवे होते हैं वो कंस्ट्रिक्ट हो जाते हैं, ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन। और जो एल्वियोलाई होते हैं उनमें क्या होता है कि जो इंटर एल्वियोलर सेप्टा होते हैं वो टूट जाते हैं। जैसे ये एल्वियोलाई है, तो ये सेप्टा होते हैं ये टूट जाते हैं। तो इससे क्या होता है कि एल्वियोलाई बड़ा हो जाता है। आप सरफेस एरिया देखेंगे तो कम हो जाएगा, इसमें क्या सरफेस एरिया ज्यादा है, पर यहाँ पे क्या सरफेस एरिया कम हो गया, ओवरऑल सरफेस एरिया कम हो जाता है, पर एल्वियोलाई डिस्टेंट हो जाते हैं। That is called hyper inflation, emphysema. इसे आप देख रहे हैं, ये नॉर्मल एल्वियोलाई है, ये यहाँ पे ये सब मिल गए, तो ये हो गया इम्फाइसीमा। तो जब इम्फाइसीमा होगा तो डायफ्राम का क्या होगा? डायफ्राम फ्लैटन हो जाएगा। नॉर्मल डायफ्राम कैसा होता है? I am sorry, normal diaphragm कैसा होता है? इस तरह से कर्व, है ना। पर जब एल्वियोलाई हाइपर इन्फ्लेट हो जाएंगे, लंग्स इम्फाइसीमा हो जाएगा, तो डायफ्राम क्या हो जाएगा? फ्लैट हो जाएगा इस तरह से। एक्सरे में देख सकते हैं फ्लैट हो गया डायफ्राम। जब डायफ्राम फ्लैट हो जाते हैं तो कॉन्ट्रेक्शन में प्रॉब्लम आती है, इसको बोलते हैं मैकेनिकली डिसएडवांटेज। बिकॉज डायफ्राम क्या होता है? ऐसे तरह से होता है, कर्व होता है। इंस्पिरेशन में क्या होता है? फ्लैट हो जाता है। Expiration, inspiration, expiration, inspiration. But जब COPD और इम्फाइसीमा में डायफ्राम फ्लैट हो गया तो अब कॉन्ट्रैक्ट कैसे करेगा? अब मान लो ये हो गया, तब कैसे जाएगा? नीचे जा ही नहीं पाएगा। तो क्या होगा कि इंस्पिरेशन डिफेक्टिव हो जाएगा।
because of flattened diaphragm. Okay, इसकी वजह से क्या होगा कि पेशेंट्स को ऑक्सीजन ठीक से नहीं मिलेगा, क्योंकि ब्रोंकोकंस्ट्रिक्शन हो गया और इंस्पिरेशन में डिफेक्ट आ गया, ऑक्सीजन तो अंदर आ नहीं रही है। तो क्या होगा कि कंपनसेट करने के लिए रेस्पिरेटरी रेट बढ़ जाएगी पेशेंट, वो जल्दी सांस लेगा। क्यों? क्योंकि एयर तो चाहिए अंदर, इसलिए सांस ज़्यादा बढ़ जाएगी। क्या होगा? High respiratory rate. High respiratory क्या होगा, अगर ज़्यादा होगी तो क्या होगा कि डेड स्पेस का जो प्रोपोर्शन है वो बढ़ जाएगा। अब आप सोच रहे हैं कैसे? से फॉर एग्जांपल मान लो हम लोग 500 ml ब्रेथ लेते हैं, जिसमें से 350 ml एल्वुलर वेंटिलेशन में जाती है और 150 ml डेड स्पेस में जाती है। अब रेस्पिरेटरी रेट बढ़ गया तो क्या होगा, जब रेस्पिरेटरी रेट बढ़ जाएगा तो जो एयर आ रही है 500 की जगह पे 300 ml ही आएगी, क्योंकि डायफ्राम भी फ्लैटन हो गया था, तो इंस्पिरेशन छोटा हो जाएगा। तो क्या होगा कि जो फिजियोलॉजिकल डेड स्पेस था वो तो सेम रहा 150 ml। अब 300 में से 150 ml निकल गया तो कितना बचा? 150 ml, जो कि एल्वुलाई में जाएगा। तो मोटा मोटा देखा जाए तो एल्वुलर वेंटिलेशन कम हो गया and proportionally dead space ventilation बढ़ गया। जब डेड स्पेस वेंटिलेशन बढ़ता है इसमें CO2 राइज हो जाता है, CO2 वॉश आउट हो ही नहीं पाएगा। फिर क्या होगा, जब रेस्पिरेटरी रेट ज़्यादा हो जाएगी तो पेशेंट की वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जाएगी, पेशेंट को कठिनाई होगी सांस लेने में, बार बार सांस जल्दी जल्दी लेगा, शैलो ब्रीदिंग होगी, क्या होगा? मसल फटीग। मसल फटीग होगी, क्या होगा? एसेसरी मसल्स काम करना स्टार्ट कर देंगे, जैसे स्टर्नोक्लीडोमास्टॉइड, एब्डोमिनल मसल, ये सब काम करना स्टार्ट कर देंगी। फिर क्या होगा, पेशेंट को हाइपोवेंटिलेशन हो जाएगा, और हाइपोवेंटिलेशन होगा तो इंक्रीज CO2 हो जाएगा। तो आप समझ गए कि एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन और एम्फाइसीमा की वजह से डायफ्राम फ्लैटन हो जाएगा, इंस्पिरेशन में प्रॉब्लम आएगी, इंस्पिरेशन में प्रॉब्लम आएगी, ऑक्सीजन कम अंदर जाएगी, उसको कंपनसेट करने के लिए टैकीपनिया हो जाएगा, रेस्पिरेटरी बढ़ जाएगा, वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जाएगी, मसल फटीग में चला जाएगा, तो मसल्स काम करना बंद कर देंगी, तो हाइपोवेंटिलेशन हो जाएगा और CO2 अंदर ही रह जाएगा। तो ये हो गया टाइप टू रेस्पिरेटरी फेलियर की mechanism in COPD patients. I hope आपको समझ में आ रहा होगा। और एक कंसेप्ट होता है डायनामिक हाइपरइन्फ्लेशन। ये तब होता है जब COPD सीवियर स्टेज में पहुंच जाती है, एम्फाइसीमा सीवियर हो जाता है। उसमें क्या होता है, जो नॉर्मल जो एयरवे होते हैं उनमें क्या है कि ये सेप्टा जुड़ा होता है एल्वियोलाई से।
जब सीवियर COPD हो जाता है तो ये एल्वुलर वीक हो जाते हैं, मतलब जो इलास्टिक टिश्यू होता है वो कम हो जाता है। इससे क्या है कि जो एयरवे होता है हाईली इलास्टिक हो जाते हैं, मतलब जल्दी से कोलैप्स कर जाते हैं। तो पेशेंट सांस ले रहा है, लेगा लेगा लेगा, जब छोड़ने की बारी आती है, मीन्स एक्सपिरेटरी फेज में जब छोड़ रहा होता है, तो जब पूरा छोड़ नहीं पाता है और एयरवे क्लोज हो जाता है। उससे क्या होता है कि एल्वुलाई में एयर रह जाती है, पूरी छोड़ नहीं पाता है। जैसे कि एल्वुलाई में मान लो 500 एम एल है हमारा, जब एक्सप्रेशन स्टार्ट किया है इसने तो एयर निकल रही है, निकल रही, निकल रही है, लेकिन जैसे ही 150 एम एल रह जाएगी ये एयरवे क्लोज हो जाएगी, तो 150 एम एल अंदर ट्रैप हो जाएगी। इसके बोलते हैं dynamic hyper inflation. Means expiratory phase में एयरवे कोलैप्स हो जाएंगे एल्वुलाई को खाली होने से पहले। तो इससे क्या होगा कि ऑटो पीप डेवलप हो जाएगा, मतलब जो एयर अंदर इकट्ठी हो जा रही है एल्वुलाई में, उसको बोलते हैं ऑटो पीप। तो ये है कंसेप्ट डायनामिक हाइपर इन्फ्लेशन का, ये बाद में भी आएगा, मैं आपको एक्सप्लेन करता रहूंगा। अगर ऐसे पेशेंट में अगर वेंटिलेटर लगाते हैं तो क्या होगा कि इंस्पिरेशन तो आप वेंटिलेटर से दे दे रहे हैं, लेकिन एक्सप्रेशन जो कि पैसिव होता है उसमें वेंटिलेटर कोई रोल नहीं होता, एक्सपिरेटरी फेज होती है वो नॉर्मल होती है। ऐसे में क्या है कि हर रेस्पिरेटरी फेज में, एक्सपिरेटरी फेज में एल्वुलाई के अंदर एयर इकट्ठी हो रही है, इसको बोलते हैं हम ऑटोपीप। तो हर ब्रेथ में इकट्ठी होती जा रही है, ये ब्रेथ में, हर ब्रेथ में इकट्ठी होती जा रही है। तो अंदर क्या है, एल्वुलाई फूलते जा रहे हैं, ये पहले का है, ये फूलता जा रहा है, फूलता जा रहा है, फूलता जा रहा है। तो आप देखेंगे कि at the end of expiration alveoli बहुत ज्यादा फूल जाता है। कहाँ तक पहुंच जाता है? ऑलमोस्ट टीएलसी तक, टोटल लंग कैपेसिटी तक। अब आप इमेजिन करिए कि हवा अंदर भर गई है तो पेशेंट सांस कैसे लेगा? बहुत मुश्किल है। आप करके देखिए, आप सांस अंदर भरिए, अब सांस लीजिए, वेरी डिफिकल्ट। ऐसे पेशेंट में क्या होगा, वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जाएगा, मसल फटीग में चला जाएगा और हाइपरवेंटिलेशन हो जाएगा। तो ये होता है डायनामिक हाइपरइन्फ्लेशन। इससे क्या होता है कि एंड एक्सपिरेटरी फेज में अंदर ही हवा इकट्ठी रह जाती है। तो इसकी अगर मैं <clears throat> समराइज करूं तो COPD पेशेंट में क्या हो रहा था, वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जा रहा था, रैपिड शैलो इफेक्टिव ब्रीदिंग हो जा रही थी क्योंकि तेज तेज सांस ले रहा था to compensate oxygenation, auto PEEP develop हो जा रहा है, मसल फटीग हो गई तो टाइडल वॉल्यूम कम हो जाएगा, लंग्स का पुअर कॉम्प्लायंस हो जाएगा, रेस्पिरेटरी मसल फटीग हो जाएंगी और एट लास्ट PO2 कम हो जाएगा एंड CO2 बढ़ जाएगा। मतलब टाइप टू रेस्पिरेटरी फेलियर में पेशेंट चला जाएगा, COPD वाला पेशेंट, स्पेशली एक्यूट exacerbation. अब इस पेशेंट में जैसे हमने देखा था कि टाइप टू रेस्पिरेटरी फेलियर हो गया है, अब क्या करेंगे? क्या पेशेंट को इंट्यूबेट करेंगे, पेशेंट ऑक्सीजन देंगे या NIV लगाएंगे या कुछ नहीं करेंगे, अपने आप ठीक हो जाएगा? तो इसमें आंसर है कि NIV ट्रायल देंगे। तो अब क्वेश्चन ये है कि NIV देंगे, मतलब जिसको हम लोग बाईपेप भी बोलते हैं, बाईलेवल पॉजिटिव एयरवे प्रेशर भी बोलते हैं, बाईलेवल बाईपेप। अब क्वेश्चन ये है कि इसको कौन सा देंगे? एक NIV देते हैं हम लोग ICU मॉनिटर से, पेशेंट ICU में आया है, जो उसका वेंटिलेटर होता है उससे ही हम NIV मोड लगा देते हैं। दूसरा होता है जो घर में यूज होता है, पोर्टेबल वाला। तो आप कौन सा प्रीफर करेंगे? तो आपको याद रखना है कि पेशेंट अगर इमरजेंसी में आ रहा है, पेशेंट की सांस फूल रही है, फेलियर में है, तो अगर चॉइस होती है तो आप प्रीफर करेंगे ICU वेंटिलेटर। क्यों? क्योंकि इसमें हम लोग ऑक्सीजन भी साथ में दे सकते हैं, पैरा जो मॉनिटर जो पैरामीटर्स है वो भी मॉनिटर कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। और होम वाले में हम सारी चीजें नहीं कर सकते हैं। तो इमरजेंसी फेज में ICU वेंटिलेटर ही बेस्ट रहता है। अब इसके NIV के इंडिकेशंस क्या है? ये एक जनरल है, नॉट फॉर COPD पर जनरल। इसमें तीन कैटेगरी में इसको इंडिकेशन बताए गए हैं। एक ग्रीन जोन, इसमें स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन है, मतलब आपको NIV ट्रायल देना ही है। स्टडीज में देखा गया है कि बेनिफिट मिलता है। तो ऐसी कौन कौन सी कंडीशन है? COPD, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर या फिर pulmonary oedema, cardiogenic pulmonary oedema, respiratory failure immunocompromised. तो इन तीन कंडीशन में जो रिकमेंडेशन है वो ए ग्रेड है, स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन है, आप NIV देना ही देना है। वीक रिकमेंडेशन मतलब आप दे सकते हैं लेकिन फुली डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि NIV काम नहीं कर रहा है तो आप तुरंत इन्वेसिव मैकेनिकल वेंटिलेटर पे स्विच ओवर कर दीजिए। ऐसी कौन सी कंडीशन है? आस्थमा है, ओबेसिटी हाइपोवेंटिलेशन सिंड्रोम है, अपर एयरवे सिंड्रोम है, पोस्ट ऑब्स्ट्रक्टिव है, माइल्ड ARDS। जो रेड जोन है मतलब अगेंस्ट यूज, हमें NIV ट्रायल नहीं देना है, या देना है तो बहुत ही कॉशियसली देना है, आधे घंटे एक घंटे के लिए दे दीजिए, लेकिन कोशिश करिए कि नहीं देना। ऐसे कौन सा है? ARDS, specially moderate to severe ARDS, multi organ dysfunction syndrome और बहुत ही ज्यादा टाइट अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन। ऐसे पेशेंट में NIV ट्रायल नहीं देना है, डायरेक्टली इंट्यूबेट करिए और वेंटिलेटर लगा दीजिए।
अब एक्यूट exacerbation COPD में क्या रिकमेंडेशन है? तो ये गाइडलाइन है एटीएस ईआरएस की गाइडलाइन, जो कि 2017 में आई थी। तो उन्होंने क्या कहा था कि एक्यूट exacerbation COPD में NIV कब लगाना है? जब ऑक्सीजन से पेशेंट इंप्रूव ना हो, मेडिकल ट्रीटमेंट भी दे लिया आपने, पेशेंट इंप्रूव नहीं हो रहा है और पेशेंट को moderate to severe exacerbation. Mild में क्यों नहीं? क्योंकि माइल्ड में स्टडीज नहीं हुई है। माइल्ड तो वैसे ही ठीक हो जाता है, दवा दे दीजिए, नेबुलाइज कर दीजिए, ठीक हो जाता है। तो मॉडरेट टू सीवियर exacerbation में देना है। कब? जब पेशेंट को एसिडोसिस हो, बाई कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ा हो, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो या टैकीपनिया हो, respiratory rate more than 24 हो, तो ऐसे पेशेंट में आपको NIV लगाना है। ये एक अच्छा मेटा एनालिसिस है जिसमें कि काफ़ी सारी स्टडीज ली गई थी और 629 पेशेंट्स पे स्टडी किया गया था। इसमें आप देख सकते हैं जो हॉस्पिटल मोर्टेलिटी रेट है वो सिग्निफिकेंटली रिड्यूस हो गई थी। ये डायमंड देख सकते हैं, ये वाला मेटा एनालिसिस में डायमंड होता है, ये लेफ्ट साइड में है, not touching to base line. इसका मतलब ये है कि NIV लगाने से सिग्निफिकेंट मोर्टेलिटी बेनिफिट हुआ था। कौन से पेशेंट्स में? जिसमें कि रेस्पिरेटरी फेलियर था, COPD patients. तो ये एक अच्छा मेटा एनालिसिस है। अब आ जाते हैं सेटिंग में। जैसे कि मैंने पहले बताया था, मैंने इस पर वीडियो बना चुका हूँ, तो अगर NIV अच्छे समझना है तो मेरा प्रीवियस वीडियो देखिएगा, जिसका कि लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसमें मेन दो सेटिंग होती है। एक होता है ईपैप, जिसको हम सीपैप भी बोलते हैं। ईपैप का मतलब एक्सपिरेटरी, एक्सपिरेटरी फेज में जितना प्रेशर लगाते हैं, एक्सपिरेटरी पॉजिटिव एयरवे प्रेशर। एक होता है इंस्पिरेटरी, जो इंस्पिरेटरी फेज में प्रेशर लगाते हैं, इसको बोलते हैं IPAP, inspiratory positive airway pressure. दोनों के डिफरेंस को बोलते हैं प्रेशर सपोर्ट। और तीसरा, अगर आपके पास ICU वेंटिलेटर है तो उसमें आप ऑक्सीजन दे सकते हैं, अगर पोर्टेबल वेंटिलेटर है तो उसमें भी आप ऑक्सीजन बाहर से ऐड कर सकते हैं। तो ये तीन मेन सेटिंग है ये। अब इसमें सीपैप का क्या रोल है? सीपैप जैसे मैंने बताया था कि सीपैप क्या करता है, ये एक्सपिरेटरी एक्सपिरेटरी लिम्ब पर ये प्रेशर दे रहा है at the phase of expiration. तो COPD पेशेंट में क्या होता था कि पेशेंट जब एक्सपायर कर रहा है, जब एयर बाहर निकाल रहा है, तो क्या होता था कि उसका एयरवे क्लोज हो जाते थे। अगर हम सीपैप लगा देंगे या आ, ये पीप लगा देंगे तो क्या होगा कि एयरवे उसके क्लोज ही नहीं होंगे। जैसे पेशेंट एक्सपायर कर रहा है तो जो एयरवे थे जो क्लोज हो जा रहे थे, अब वो क्लोज नहीं होंगे। इससे क्या है कि जो एल्वियोलाई में गैस थी वो सब एक्सपिरेटरी फेज में बाहर निकल जाएगी। तो ये होता है पीप या फिर ईपैप का A mechanism. तो इसको हम कितना सेट करते हैं? यूजली सेट करते हैं फोर टू सिक्स। ओके, तो ये क्या करता है? डिक्रीज एयरवे रेजिस्टेंस, क्योंकि हमने एयरवे खोल दी है उसके, तो एयर आराम से अंदर जा सकती है और आराम से बाहर निकल सकती है। दूसरा, ये ऑटो पीप कम करता है, जैसे मैंने बताया था कि at the end of expiration ये एयरवे को कोलैप्स नहीं होने देगा, क्योंकि ये प्रेशर दे रखा है। कितना हम लगाते हैं? Four to five centimetre start करते हैं, तो उसके बाद हम बढ़ाते हैं, डिपेंड्स ऑन कि हमें कितना हमें चाहिए। फिर आईपेप, आईपेप और ईपेप का डिफरेंस होता है प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन। ये मेन होता है जो कि टाइडल वॉल्यूम बढ़ाता है। अब COPD पेशेंट में क्या हो रहा था कि मसल फटीग हो रहे थे, पेशेंट की वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ रही थी, क्योंकि टाइडल वॉल्यूम जा नहीं रहा था। अब NIV मैंने NIV ने क्या किया, इसको प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन दिया। जितना प्रेशर हम लगाएंगे उतना ही टाइडल वॉल्यूम ये बढ़ाएगा। तो टाइडल वॉल्यूम बढ़ जाएगा तो क्या होगा, मसल्स को रिलैक्स मिलेगा, क्योंकि उसको ऑक्सीजन मिल रहा है। उससे क्या होगा कि वर्क ऑफ ब्रीदिंग कम हो जाएगा। तो अनलोड इंस्पिरेटरी मसल्स, क्योंकि टाइडल वॉल्यूम अब सफिशिएंट दे पा रहे हैं because of BiPAP. Work of breathing कम होगा। कितना हम लगाते हैं? Usually eight to twelve centimetre. Okay, अब इसमें देखिए कितना अच्छा ग्राफ है ये वाला। ये बेस लाइन है, जो पहले बिना NIV पेशेंट ले रहा था वो इस तरह से ले रहा था। आपने ईपैप लगा दिया, मतलब ये एयरवे खोल दिए, ये ईपैप है। और जो प्रेशर हम दे रहे हैं वो ये है, जो रेड वन है ये प्रेशर है, और ये ब्लू वन क्या है, ये पेशेंट का टाइडल वॉल्यूम है। फॉर एग्जांपल पेशेंट को 500 ml की जरूरत है, पेशेंट अपना 100 ml ही जनरेट कर रहा है क्योंकि मसल फटीग हो चुकी है, तो बाकी 400 ml ये NIV देगा। तो ये मान के चलिए कि जो लाल वाला है ये 400 ml है और जो ब्लू वाला है ये 100 ml। कितना हो गया? 500 ml। तो पेशेंट बड़ा कंफर्टेबल फील करेगा क्योंकि उसको अब सपोर्ट मिल रहा है। ऑक्सीजन, तो COPD पेशेंट में हमें ध्यान रखना है कि जो ऑक्सीजन सेचुरेशन है वो 88 से 92% के बीच में ही रखना है। बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन नहीं देना है। ऑक्सीजन ज़्यादा देंगे तो उसका CO2 बढ़ जाएगा। उसका मैकेनिज्म अलग है, मैं फिर कभी बताऊंगा। मेनली हेल्डन इफेक्ट और सब होता है, बाद में डिस्कस करेंगे। पर ये ध्यान रखना है कि COPD पेशेंट्स में आपको ऑक्सीजन कम देना है, उतना ही देना है कि सेचुरेशन 88 से 92% के बीच में रहे।
अब आपने बाईपेप तो दे दिया, अब कौन सा मास्क लगाएंगे? ओरोनेजल मास्क लगाएंगे या नेजल मास्क लगाएंगे? तो आपको याद रखना है कि जब NIV हमें एक्यूट सेटिंग में देना है, मतलब पेशेंट इमरजेंसी में आ रहा है, ICU में आ रहा है, टाइप Respiratory Failure में आ रहा है, तो always use oronasal mask. Second choice we can give nasal mask, but first choice is oronasal, और फेशियल मास्क भी बोलते हैं इसको। क्रॉनिक फेज में मान लो आपने बाईपेप घर के लिए दे दिया, अब उसको डेली लगाना है, तो रोज ओरोनेजल लगाएगा तो कंफर्टेबल नहीं रहेगा। तो ऐसे में क्या है, नेजल मास्क लग, मोस्ट कॉमनली यूज किया जाता है। दूसरा यह है कि एक्यूट सेटिंग में पेशेंट की जब टाइडल ब्रीदिंग ज़्यादा होती है, मतलब पेशेंट सांस फूल रही होती है, तो केवल नेजल प्रेस, नेजल आप मास्क लगा देंगे तो पेशेंट की जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी नहीं होगी, क्योंकि पेशेंट को ज़्यादा फ्लो चाहिए, इसलिए ओरोनेजल लगाते हैं। तो याद रखिएगा, एक्यूट सेटिंग में ओरोनेजल, क्रॉनिक फेज में नेजल, भूलिएगा मत। अब क्वेश्चन ये है कि NIV Respiratory Failure में कैसे हेल्प करता है? ये तो मैकेनिज्म बता दिया, तो कैसे हेल्प कर रहा है? Just to summarise, work of breathing around sixty percent कम कर देता है, ब्रीदिंग पैटर्न अच्छा कर देता है, मतलब टाइडल वॉल्यूम बढ़ा दे रहा है, जो प्रेशर सपोर्ट दे रहे थे उससे टाइडल वॉल्यूम बढ़ जाता है। जब टाइडल वॉल्यूम बढ़ जाएगा, पेशेंट्स को जितना चाहिए उतना मिलने लगेगा, तो रेस्पिरेटरी रेट कम हो जाएगी। रेस्पिरेटरी रेट कम हो जाएगी, पेशेंट की जो वर्क ऑफ ब्रीदिंग है वो कम हो जाएगी, पेशेंट का लंग कॉम्प्लियंस बेटर हो जाएगा, और जो ऑटो पीप डेवलप हो रहा था, जिसको हम इंट्रिंसिक पीप बोलते हैं, वो भी कम हो जाएगा, क्योंकि हम लोग सीपैप दे रहे हैं, ई पैप दे रहे हैं, या सीपैप दे रहे हैं, या पीप दे रहे हैं, उससे क्या है कि जो ऑटो पीप है वो कम हो जाएगा। और NIV लगाने से हार्ट फेलियर में भी मदद मिलती है, तो ये भी हमें याद रखना है। अल्टीमेटली क्या होगा, उसका पीओ टू बढ़ जाएगा और सीओ टू वॉश आउट। तो ये NIV के फायदे हैं in type two respiratory failure. ये भी एक अच्छी स्टडी है कि इस स्टडी में पच्चीस हजार पेशेंट में जो कि COPD exacerbation के पेशेंट थे, उनमें इन्होंने NIV लगाया, पच्चीस हजार पेशेंट्स में। तो उन्होंने क्या पाया, NIV लगाने से मोर्टेलिटी कम हो गई, लेंथ ऑफ स्टे जो हॉस्पिटल का जो ड्यूरेशन था वो कम हो गया, और ओवरऑल कॉस्ट कम हो गई as compare to invasive mechanical ventilation. तो जब भी आप पेशेंट रिसीव कर रहे हैं तो आपको NIV ट्रायल देना है COPD patients के Hypercapnic Respiratory Failure, क्योंकि इससे बेनिफिट मिलता है।
अब चलिए केस पे वापस आ जाते हैं। तो पेशेंट किसका था ये? COPD एक्यूट exacerbation का, जिसको कि रेस्पिरेटरी फेलियर हो गया था, type two respiratory failure. NIV लगा दिया हमने ट्वेल्व सिक्स पे, और क्या यूज किया? ओरोनेजल मास्क। जो एबीजी था रिपीट कराएगा एक घंटे बाद में, तो एक घंटे बाद में जो पेशेंट का एबीजी था वो क्या हो गया कि पीएच 7.25 जो पहले था वो हो गया 7.20, मतलब एसिडोसिस बढ़ गया। पीसीओ टू जो 85 था वो 105 हो गया, मतलब पीसीओ टू बढ़ गया। ऑक्सीजन इंप्रूव हो गया, पर पेशेंट का जो सीओ टू था, टाइप रेस्पिरेटरी फेलियर था, बढ़ गया। और इम्पोर्टेंट चीज, पेशेंट ज्यादा ड्राउजी हो गया, पेशेंट गैस्प करने लगा। इसका मतलब क्या है कि पेशेंट NIV फेलियर में चला गया। जो हमने NIV लगाया वो काम नहीं कर रहा है, पेशेंट डिटीरियोरेट हो रहा है और कंडक्टिव साउंड्स आने लगी, मतलब उसके एयरवे में सिक्रीशंस भर गया, काफी सिक्रीशंस आने लगा, जिससे क्या है कि एक्सेसिव कंडक्टेड साउंड आने लगी। तो पेशेंट जिसमें आपने NIV लगाया था वो फेल हो गया। अब NIV फेलियर का मतलब क्या होता है? NIV फेल हो गया तो कब कब कहते हैं कि NIV फेल हो गया? जब पेशेंट को कार्डियोपल्मोनरी अरेस्ट हो जाए, मतलब पेशेंट अरेस्ट में चला जाए, इंक्रीज वर्क ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जाए, मतलब रेस्पिरेटरी रेट बढ़ जाए, टैकीपनिया बढ़ जाए, शैलो ब्रीदिंग हो जाए, इसको बोलते हैं NIV फेलियर। पेशेंट को अंडरलाइंग डिजीज थी वो बढ़ जाए, पेशेंट सेप्सिस था बढ़ गया सेप्सिस, और एमआई हो गया पेशेंट को, इसको भी हम NIV फेलियर बोलते हैं। वर्सनिंग गैस एक्सचेंज, एबीजी खराब हो जाए उसका, टाइप रेस्पिरेटरी फेलियर में चला जाए, एसिडोसिस बढ़ जाए जो कि हमारे पेशेंट में हो गया, उसको भी NIV फेलियर बोलेंगे। रेस्पिरेटरी रेट बढ़ जाए, कॉन्शियस लेवल डाउन होने लग जाए, पेशेंट ड्राउजी हो जाए, अनकॉन्शियस हो जाए, जिसके हमारे केस में हो रहा है। हीमोडायनामिक्स चेंज हो जाए, पेशेंट सिक्रीशन ज़्यादा बढ़ जाए, अनकंट्रोल्ड एजिटेशन, पेशेंट टॉलरेट ही नहीं करेगा, तो ऐसे पेशेंट्स को हम लोग बोलेंगे कि हमारा NIV हमने दिया था फेल हो गया। अब हमें देखना है कि किन किन पेशेंट्स में NIV फेल होता है। तो काफ़ी सारी स्टडीज हुई थी, उसमें ये पाया गया कि ऐसे पेशेंट्स जिसमें कि NIV फेलियर के चांस सत्तर परसेंट से ज़्यादा है, वो कौन कौन से पेशेंट्स हैं? जिनका कि जीसीएस कम है, मतलब ड्राउजी है जो भी है, जीसीएस ग्यारह से कम है, अपाची स्कोर ट्वेंटी नाइन से ज़्यादा है, पेशेंट टैकीपनिक है, थर्टी से रेट ज़्यादा चल रहा है, और एसिडोसिस सेवन पॉइंट टू फाइव से कम है। तो ऐसे पेशेंट्स में NIV फेलियर के चांस सत्तर परसेंट से ज़्यादा हो जाते हैं। नब्बे परसेंट ज़्यादा कब हो जाएंगे? जब आपने NIV लगा दिया, दो घंटे बाद में एबीजी कराया और वो एसिडोसिस बना हुआ। तो NIV लगाने के बाद में भी एसिडोसिस परसिस्ट कर रहा है, वो भी NIV फेलियर है और उसमें नाइन्टी परसेंट चांस है कि फेल हो जाएगा।
ओवरऑल जो फेलियर रेट था वो पाँच से चालीस परसेंट था। मतलब पाँच से चालीस पेशेंट्स सौ में से NIV फेल कर ही जाएंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि कौन से पेशेंट फेल करेंगे, आपको प्रिडिक्ट करना है, आपको लगाने से पहले देखना है कौन से पेशेंट फेल कर सकते हैं। तो क्योंकि अगर आपने इंटूबेट नहीं किया टाइमली तो पेशेंट मोर्टेलिटी बढ़ सकती है। तो आपको देखना है कौन से पेशेंट फेल कर सकते हैं, उसमें इंटूबेट करना है ताकि हम मोर्टेलिटी को कम कर सकें। NIV कम कब नहीं लगाना है, that is contraindication. These are absolute contraindication. क्या क्या है? सीक्रेशन बहुत ज़्यादा हो, एयरवे सीक्रेशंस, अगर NIV लगाएंगे तो सीक्रेशन बाहर नहीं आ पाएंगे, पेशेंट तुरंत अरेस्ट में चला जाएगा। Patient cardiac arrest, patient apnoea है, पेशेंट सांस ही नहीं ले रहा है। NIV क्या करता है, जो पेशेंट सांस लेता है उसी को बढ़ावा देता है, उसी में हेल्प करता है। तो पेशेंट सांस नहीं ले रहा है तो इसमें NIV काम ही नहीं करेगा। तो we should not use NIV in this patients. Patients unconscious है, अगर अनकॉन्शियस है किसी और वजह से तब NIV नहीं लगा सकते। अगर CO2 नार्कोसिस की वजह से अनकॉन्शियस है, ऐसे पेशेंट में NIV ट्रायल दे सकते हैं। पेशेंट अनकोऑपरेटिव है, मॉर्बिड ओबीज है और मास्क फिट नहीं आ रहा है, तो ये जो लाल कलर में है, रेड कलर में है, ये एब्सोल्यूट कंट्राइंडिकेशन है। जो ब्लैक कलर में है वो रिलेटिव कंट्राइंडिकेशन। पर हमें असेस करना है किसमें लगाना है किसमें नहीं लगाना है। तो हमारा पेशेंट पे आ जाते हैं, तो हमारे पेशेंट में NIV फेलियर हो गया था। अब क्वेश्चन ये है कि अब क्या करना है आगे। तो ऐसे पेशेंट को इंटूबेट करना है और Mechanical Ventilation पर रखना है। तो हमने इस पेशेंट को इंटूबेट कर दिया और Invasive Mechanical Ventilation पे रख दिया। अब इसकी आगे की कहानी मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगा। सेम पेशेंट रहेगा। अब इंटूबेट करके Mechanical Ventilation कैसे लगाना है, क्या-क्या सेटिंग रखनी है, क्या-क्या ध्यान देना है, ट्रबल शूटिंग मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगा। तो आप इसका नेक्स्ट वीडियो देखना ना भूलें। तो thank you, thank you very much.